Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम Analysis करेंगे prince pipes के स्टॉक को। तो फ्रेंड, जब से कंपनी की लिस्टिंग होती है अप्रॉक्स दिसंबर 2019 में इस कंपनी की लिस्टिंग हो जाती है, तब से लेकर अभी तक इसने अपने इन्वेस्टर को लगभग 341% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो फ्रेंड, अगर मैं पिछले वन ईयर की बात करूं तो वन ईयर में इस स्टॉक ने अप्रॉक्स वन ईयर में 20% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। अगर मैं पिछले वन मंथ की बात करूं तो वन मंथ में भी इस स्टॉक में तेज़ी थी, लेकिन अब थोड़ा अपने हायर प्राइस से इस स्टॉक में करेक्शन हमको देखने के लिए मिल रहा है। अगर मैं वन मंथ की बात करूं तो अभी भी वन मंथ में फोर परसेंट की हमको यहाँ पे तेज़ी देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम कंपनी के फंडामेंटल के ऊपर बात करेंगे। फंडामेंटल में सबसे पहले कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे। अगर मैं मार्केट कैप देखने जाऊं तो ये निकल के आ रहा है seven thousand nine hundred forty eight crore के पास में। अगर मैं कंपनी का पी रेशियो देखने जाऊं तो ये निकल के आ रहा है sixty three point five six के पास में। अगर मैं पीबी रेशियो देखने जाऊं तो ये निकल के आ रहा है अप्रॉक्स सिक्स के पास में। अगर मैं इंडस्ट्री पी देखूं तो इंडस्ट्री पी निकल के आ रहा है sixty two point seven five के पास में। मीन्स अभी कंपनी का स्टॉक अपने इंडस्ट्री पी के साथ ट्रेड कर रहा है। अगर मैं कंपनी के ऊपर कर्ज की बात करूं तो कंपनी के ऊपर बिल्कुल भी कर्ज नहीं है, हम इसे एक डेट फ्री कंपनी कंसिडर कर सकते हैं। अगर मैं रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करूं तो रिटर्न ऑन इक्विटी इस शेयर का निकल के आ रहा है 12.32 के पास में। तो फ्रेंड, अगर मैं ईपीएस देखूं कंपनी के लिए तो अर्निंग पर शेयर निकल के आ रहा है 11.31 के पास में। और डिविडेंड यील्ड इस कंपनी की अभी कुछ भी नहीं है। अगर मैं बुक वैल्यू देखूं तो ये निकल के आ रही है 123.37 के पास में। अगर फेस वैल्यू देखूं कंपनी की तो ये निकल के आ रही है 10 के पास में। तो फ्रेंड, अब हम कंपनी का फाइनेंशियल देखेंगे। फाइनेंशियल में सबसे पहले कंपनी का रिवेन्यू देखते हैं, वो भी क्वार्टरली। अगर मैं क्वार्टरली रिवेन्यू देखने जाऊं तो पहले हमको कंपनी की में शानदार ग्रोथ देखने के लिए मिल रही थी, लेकिन मार्च के क्वार्टर के साथ अगर हम जून के क्वार्टर का कंपेयर करें तो जून के क्वार्टर में हमको यहाँ पे रिवेन्यू में कमी आती हुई दिखी है। अगर मैं ईयरली रिवेन्यू देखने जाऊं तो ईयरली रिवेन्यू में कंपनी के हमको यहाँ पे शानदार ग्रोथ देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड, अब सबसे पहले हम कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट देखेंगे, वो भी क्वार्टरली। तो फ्रेंड, अगर मैं क्वार्टरली प्रॉफिट देखने जाऊँ तो कंपनी का प्रॉफिट अप एंड डाउन होते रह रहा है। लगातार कंपनी के प्रॉफिट में कंसिस्टेंसी यहाँ पे हमको नहीं दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड, अगर मैं ईयरली प्रॉफिट देखने जाऊं तो ईयरली प्रॉफिट में भी हमको यहाँ पे ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है, लेकिन 2023 में अभी हमको प्रॉफिट में काफ़ी हमको यहाँ पे कमी आती हुई दिख रही है। तो फ्रेंड, अब हम करेंगे कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न लगा दिया है। शेयर होल्डिंग में सबसे पहले हम प्रमोटर की क्वांटिटी देखेंगे और हम यहाँ पे प्रीवियस फाइव क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करेंगे। अगर मैं जून और सितंबर के क्वार्टर में देखूं तो कंपनी के प्रमोटर के पास बिल्कुल सेम क्वांटिटी थी, लेकिन दिसंबर से इनकी क्वांटिटी में अप्रोक्स टू परसेंट की यहाँ पे हमको कमी आती हुई दिख रही है। तो फ्रेंड उसके बाद अगर मैं एफआई की शेयर होल्डिंग पैटर्न देखूँ तो एफआई की लगातार यहाँ पे बाइंग चल रही है शेयर में और एफआई की क्वांटिटी यहाँ पे हमको बढ़ती हुई देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड अगर मैं डीआई वालों की क्वांटिटी भी देखूँ तो डीआई की क्वांटिटी भी लगातार शेयर में बढ़ती हुई जा रही है। अगर पब्लिक की क्वांटिटी देखूँ तो पब्लिक की क्वांटिटी इस शेयर में हमको कम होती हुई दिख रही है। तो फ्रेंड अब हम करेंगे शेयर का टेक्निकल Analysis. तो फ्रेंड मैंने आपके सामने prince pipes का वीकली चार्ट लगा दिया है। तो फ्रेंड जब से शेयर की लिस्टिंग होती है उसके बाद शेयर में हमको यहाँ से एक तरफा रैली देखने के लिए मिलती है और शेयर अपना हाई बनाता है अप्रोक्स 900 की प्राइस के आसपास। उसके बाद शेयर के प्राइस में हमको यहाँ पे करेक्शन देखने के लिए मिल जाता है। शेयर बिल्कुल लोअर हाई के पैटर्न में नीचे की ओर गिरता है और नीचे अपना सपोर्ट बनाता है अप्रोक्स 550 के प्राइस के आसपास। उसके बाद शेयर एक जोन में कॉन्सुलेट करता है और इस जोन के ब्रेकआउट के बाद शेयर में तेज़ी हमको देखने के लिए मिल जाती है। अगर मैं यहाँ पे शेयर के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस की बात करता तो ये प्राइस निकल के आती है
सिक्स हंड्रेड फोर्टी के आसपास।
क्योंकि शेयर ने यहाँ पे मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद इसका ब्रेकआउट कर दिया। अब उसके बाद फिर शेयर में हमको यहाँ से तेज़ी देखने के लिए मिल गई। तो फ्रेंड अगर आप इस समय शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो शेयर का जो फर्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 700 की प्राइस के आसपास। तो फ्रेंड अगर आप यहाँ पे शेयर में कुछ पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो यहाँ पे सिर्फ अपनी क्वांटिटी का 10% बाई करिए, क्योंकि फ्रेंड आपको दिख रहा होगा शेयर एक पैनल चैनल में ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड इस पैनल चैनल का जो सपोर्ट निकल के आ रहा है अप्रोक्स 680 की प्राइस के आसपास निकल के आ रहा है। अगर मैं साथ में यहाँ पे मूविंग एवरेज देखूँ तो मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी अप्रोक्स 680 की प्राइस के आसपास आ जाएगा
फोर्टीन डेज़ का।
तो फ्रेंड हमारे अकॉर्डिंग शेयर यहाँ पे आना चाहिए 680 या 19 की प्राइस के आसपास। तो चाहे तो आप अपने 30 से लेके 40 परसेंट क्वान्टिटी को यहाँ पे बाय करके चल सकते हैं। तो फ्रेंड अगर उसके बाद मैं नेक्स्ट सपोर्ट की बात करूँ, अगर शेयर ने इस प्राइस का भी ब्रेकआउट कर दिया तो शेयर के लिए जो नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आएगा वो निकल के आएगा 640 की प्राइस के आसपास, क्योंकि यहाँ पे शेयर ने पहले मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रखा है। फ्रेंड यहाँ पे आपको क्लियर कट दिख रहा है कि यहाँ पे शेयर ने मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है, लेकिन अब यही रेजिस्टेंस शेयर के लिए सपोर्ट की तरह काम करेगा, वो भी बिल्कुल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो फ्रेंड मैंने आपको बता दिया है कि आपको किस प्रकार से इसमें वीकली चार्ट पे काम करना है। फ्रेंड शेयर के लिए एक बार मैं आरएसआई इंडिकेटर चेक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड अभी आरएसआई बिल्कुल 60 के आसपास चल रहा है, तो मीन्स जब भी आरएसआई 60 के आसपास आता है तो शेयर में आपको पास्ट में क्लियर कर दिख रहा है कि थोड़ा करेक्शन होता है। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे करेक्शन हो सकता है। जब आरएसआई 40 या 50 के आसपास आए तब आप इस शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं,
क्योंकि फ्रेंड यहाँ पे मल्टीपल रीजन है, यहाँ पे 14 डेज़ का मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी आ रहा है, और यहाँ पे जो हमने येलो कलर की लाइन ड्रॉ कर रखी है इसका सपोर्ट भी आ रहा है, साथ में इस पैरेलल चैनल का सपोर्ट भी फ्रेंड हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो फ्रेंड अब मैं इसके Analysis करूँगा डेली चार्ट पे। तो फ्रेंड मैंने prince pipes का आपके सामने डेली का चार्ट लगाया। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि शेयर एक पैरेलल चैनल में ट्रेड कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग जो शेयर की प्राइस आ रही है वो आ रही है 680 और 90 के आसपास। तो चाहे तो आप इस जोन में शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि बेस्ट बाइंग जोन शेयर के लिए यही जोन होने वाला है। जो शेयर की प्राइस रहेगी 680 से लेके 690 के आसपास आप शेयर में पोजीशन बनाइए। तो फ्रेंड अगर मैं चार्ट में पास्ट में गया तो हमको क्लियर कट यही जोन देख रहा है कि यहाँ पे शेयर ने रेजिस्टेंस फेस किया था और शेयर इसको कट आउट करने में फेल हो गया था। उसके बाद शेयर में गिरावट देखने के लिए मिल लिखी है। तो फ्रेंड इस बार यही जोन शेयर के लिए सपोर्ट का काम करेगा। तो मुझे लगता है कि शेयर में यहाँ से तेज़ी आ जानी चाहिए। तो फ्रेंड अगर मैं इसका आरएसआई इंडिकेटर देखूं तो आरएसआई इंडिकेटर अभी हमको दिख रहा है अप्रॉक्स 48 के आसपास में, ये डेली का चार्ट है। तो फ्रेंड अगर यहाँ पर से ट्वेंटी रुपीज़ का करेक्शन शेयर की प्राइस में हो जाता है तो ये आरएसआई लगभग थर्टी के आसपास आ जाएगी। जब भी आरएसआई थर्टी के आसपास आती है तो शेयर में वहाँ से मोमेंटम आ जाता है, मीन्स शेयर में यहाँ से तेज़ी हमको देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड ऐसा मैं पास्ट के डाटा को देख के बोल रहा हूँ, तो आप क्लियर कट देख सकते हैं कि जब भी आरएसआई थर्टी के आसपास आई है तो शेयर में तेज़ी हमको देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो अगर मैं आपकी करंट प्राइस भी करंट लेवल ले लूँ तो यहाँ से आपके लिए जो फर्स्ट Target रहेगा तो अप्रॉक्स उस Target में आपको यहाँ पे एट परसेंट का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। जो आपका Target रहेगा वो रहेगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। अगर मैं आपके लिए सेकेंड Target की बात करूं तो सेकेंड Target में शेयर में आपको फोर्टीन परसेंट का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। आपका Target रहेगा एट हंड्रेड के आसपास। तो अगर मैं नेक्स्ट Target बताऊं तो नेक्स्ट Target में आपको शेयर में अप्रॉक्स ट्वेंटी वन परसेंट का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और शेयर का Target रहेगा एट हंड्रेड फिफ्टी का। तो फ्रेंड अगर मैं नेक्स्ट Target की बात करूं तो नेक्स्ट Target में शेयर में अप्रॉक्स आपको ट्वेंटी सेवन परसेंट का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और शेयर की प्राइस रहेगी नाइन हंड्रेड के आसपास। तो फ्रेंड अगर आप इस प्रकार से शेयर में काम करोगे तो डेफिनेटली आपको शेयर में प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। मैंने आपके सामने शेयर के फंडामेंटल डिस्कस कर ही लिया है। अगर आप शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हो तो एक बार खुद की रिसर्च करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी कंसिडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में कमेंट करके यह भी बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस शेयर के ऊपर चाहिए।